नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। आज ग्लोबल investor summit का दूसरा दिन है। तमाम आज केंद्रीय मंत्री के तमाम लोग आज वहां पर उपस्थित रहेंगे। बता दें कि लखनऊ के आज दूसरा global investor summit का आज दूसरा दिन है। वहीं पर तमाम आज केंद्रीय सरकार के मंत्री मौजूद रहेंगे। बता दें कि जिस तरीके से पिछली बार के समिट से आज इस समिट में छह गुना ज्यादा लक्ष्य रखा गया है। तमाम आज जिस तरीके से डिजिटल प्लेटफॉर्म को बढ़ावा देने के लिए, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए तमाम इस तरीके के मुद्दों पर आज निवेश के निवेश के लिए चर्चा किया जाएगा। बता दें कि investor summit तीन दिवसीय कार्यक्रम है। आज investor summit का दूसरा दिन है। केंद्र सरकार के तीन दिवसीय चौंतीस सत्र यूपी के विकास पर मंथन किया जा रहा है। तीन दिवसीय देश का ग्रोथ इंजन बना उत्तर प्रदेश। आपको बता दें कि सरकार, यूपी सरकार का कहना है कि देश का सबसे बड़ा समिट है, जहां पर लाखों युवाओं को रोजगार मिलेगा। और वहीं पर कार्यक्रम में आज ज्योतिरादित्य सिंधिया, स्मृति ईरानी शिरकत कर रहे हैं। इसके बाद शाम में नितिन गडकरी भी शिरकत करेंगे। बता दें कि लखनऊ में यूपी ग्लोबल investor summit का आज दूसरा दिन है। तमाम केंद्र सरकार के मंत्री आज यहां पर शिरकत कर रहे हैं। तीन दिन का चौंतीस सत्र यूपी के विकास पर मंथन किया जा रहा है। वहीं सरकार का कहना है कि ये देश का सबसे बड़ा समिट होगा, जहां पर लाखों युवाओं को रोजगार मिलेगा। और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता विभांशु जुड़ेंगे। विभांशु, देखा जाए ग्लोबल investor summit का दूसरा दिन है, क्या कुछ माहौल देखने को मिल रहा है?
जी नंदनी, आपको बता दें कि प्रदेश के विकास में रफ्तार लाने को लेकर सूबे के मुख्यमंत्री yogiadityanath की अगुवाई में ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट का जो आयोजन हुआ है, आज इसका दूसरा दिन है। कल देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई। उसके ठीक बाद से आपको बताएं कि तमाम सेशन चल रहे हैं। अगर बात की जाए तो आज कार्यक्रम का दूसरा दिन है। सबसे पहले मैं आपको तस्वीरों में दिखाना चाहूँगा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि तमाम टेंट बनाए गए हैं जिसमें अलग अलग सेशन चल रहे हैं। अगर बात की जाए तो सबसे पहला सेशन यहाँ शुरू हुआ है दस बजे, जो कि ग्यारह पंद्रह तक चला है, जिसमें आपको बताया कि यहाँ चार हॉल बनाए गए हैं और धीरे धीरे मैं सभी हॉलों के तरफ आपको दिखाऊंगा, तस्वीरें में दिखाऊंगा कि किस तरह से ये यहाँ पर निवेशकों का जो बाजार लगा है। आप तस्वीरों में देख रहे होंगे ठीक सामने निवेशक अपने अपने हॉल में जा रहे हैं। वहीं अगर बात की जाए तो चार हॉल बनाए गए हैं। अगर बात की जाए तो सबसे पहला जो हॉल है वो व्यास हॉल है, उसके बाद दूसरा हॉल बनाया गया है दधीच हॉल, उसके ठीक बाद बात की जाए तो तीसरा हॉल बनाया है भारद्वाज हॉल, और साथ ही टोटल ऐसे चार जो हॉल बनाए गए हैं, सेमिनार हॉल बनाए गए हैं, इसमें विभिन्न तरह के सेमिनार चल रहे हैं। अगर बात की जाए तो आज सबसे पहले दधीच हॉल में सेमिनार की शुरुआत हुई, जिसमें आपको बताया कि नीदरलैंड के तमाम जो निवेशक थे, जो एंटी सेशन एंटी क्राइम को लेकर एक सेशन चलाया गया, जिसमें सूबे के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य मौजूद रहे। वहीं आपको बताएं कि आज वहीं दूसरे हॉल में जापान के पार्टनर एंटी करप्शन सेशन का आयोजन किया गया, जिसमें एंटी करप्शन को लेकर तमाम चीज़ों को शेयर किया गया है कि जो जापान के अंदर में जो तकनीक को उपयोग किया जा रहा है उसे उत्तर प्रदेश में भी कैसे लागू किया जाएगा। आप तस्वीरों में साफ देख रही होंगी कि ठीक सामने ये हॉल जो चारों हॉल बनाए गए हैं उसका ये प्रवेश द्वार है, और कहीं ना कहीं देखें तो इससे जो निवेश निवेशक हैं उनको पूरी तरह से रिझाने के लिए तमाम ऐसी व्यवस्थाएं की गई हैं। पूरी जो भारत की सभ्यता है उसको यहाँ पे दर्शाया गया है। पूरे पौराणिक इतिहास को देखते हुए चारों हॉल का नामांकन किया गया है। आप तस्वीरों में देख रही होंगे कि आपको ठीक सामने निवेशक जाते हुए दिख रहे हैं। ये सभी निवेशक हॉल में जा रहे हैं अपने सेशन को अटेंड करने के लिए। वहीं आपको बताएं कि अगर बात करें तीसरे हॉल में तो दो बजे एक फिर से सेशन का आयोजन होगा, जिसमें I T और साथ ही साथ डेटा सेशन का उद्देश्य पर ये सेशन होगा, जिसमें अगर देखें तो केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर इसमें मौजूद होंगे। उसके ठीक बाद अगर बात की जाए तो देश के केंद्रीय महिला बाल विकास कल्याण मंत्री स्मृति ईरानी भी आज कार्यक्रम में शिरकत करेंगी। तय समय अनुसार दो बज के पैंतालीस मिनट पर वो इस कार्यक्रम में आएंगी। साथ ही साथ केंद्रीय मंत्री और साथ ही साथ एविएशन मिनिस्ट्री का जिम्मा संभाल रहे ज्योतिरादित्य सिंधिया भी आज कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। अगर बात करें तो ढाई बजे वो कार्यक्रम स्थल पे आएंगे। ये आपको बताएं कि पूरी अगर देखें तो हॉल के ठीक सामने पुलिस कंट्रोल रूम बनाया गया है, जहां से आपको बताएं कि ये पूरा जो प्रांगण है ये छह एकड़ में बना है और अस्थायी शहर कह सकते हैं, क्योंकि इसमें होटल से लेकर रेस्टोरेंट से लेकर स्पा से लेकर और साथ ही हॉस्पिटल का भी यहाँ आयो।
विभांशु
जी
विभांशु देखा जाए तो अलग अलग सेक्टर को लुभाने के लिए अलग अलग प्रयास किया गया है, तो क्या लगता है किस सेक्टर में कितनी रफ्तार पकड़ते हुए नजर आ रहे हैं?
जी नंदिनी, जी, आपको बता दें कि अगर बात करें तो तमाम दावे वादे किए जा रहे हैं कि इस आयोजन से कहीं ना कहीं विकास की जो रफ्तार है उत्तर प्रदेश की उसमें इजाफा देखने को मिलेगा। साथ ही बात करें तो रोजगार और स्वरोजगार के अवसर प्रदान किए जाएंगे। आपको अब देखने वाली बात ये होगी मैं, मैं नंदनी कि इस कार्यक्रम के समापन के बाद कितने जो तमाम दावे वादे किए जा रहे हैं वो कितने जमीन पर खड़े उतरते हुए नजर आएंगे। अगर बात की जाए तो सबसे आपको मैं अब हॉल के समीप पहुंच गया हूं। ठीक सामने हॉल नंबर टू है जिसे दधीच हॉल के नाम से जाना जा रहा है। ठीक सामने ऋषि दधीच की फोटो लगाई गई है। मैं अपने सहयोगी विजय वीडियो जर्नलिस्ट से कहूंगा कि वो आपको दिखाएं कि ठीक सामने ठीक उसके सामने व्यास हॉल है जहां पर एक सेशन चल रहा है। यहां तमाम निवेशक हैं, उनसे भी बात हम करने की कोशिश करेंगे कि आखिर उस कार्यक्रम से उनका क्या कहना है। और कहीं ना कहीं देखें तो जो तमाम तकनीकें हैं उसको उत्तर प्रदेश के अंदर में कैसे स्थापित करेंगे उसको भी लेकर चर्चा की जा रही है। ठीक सामने सेशन चल रहा। मैं सबसे पहले कहूंगा कि अपने सहयोगी से कि आपको दिखाएं कि अंदर अगर देखें तो दधीच हॉल में दूसरा सेशन चल रहा है और तमाम निवेशक बैठकर इस सेशन में अपने विचार रख रहे हैं। वहीं अगर आपको बताएं कि आज के इस कार्यक्रम में जहां तमाम मंत्रीगण, नेतागण यहाँ मौजूद मौजूदगी हो रही है और धीरे धीरे आने का सिलसिला जारी है। और साथ ही कहा जा रहा है कि जो प्रधानमंत्री का सपना है कि देश को, इकोनॉमी को हम फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनाएंगे। और साथ ही इसमें अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की तरफ से कहा गया कि हम वन ट्रिलियन इकोनॉमी बनाएंगे। कल मुख्यमंत्री अपने संबोधन में इस जो आंकड़ा है उसको पार करने की बात कहे हैं। अब देखने वाली बात होगी कि क्या कितना ये तमाम जो दावे वादे किए जा रहे हैं वो जमीन पर उतर आ पा रहे हैं। अगर बात की जाए तो यहाँ तमाम डेलीगेट भी आए हैं अलग अलग जगहों से, वो वो अपने यहाँ सहभागिता दे रहे हैं। अगर बात की जाए तो यहाँ टेंट हाउस भी बनाया गया है जो हाल फिलहाल में अगर देखें तो बनारस के अंदर में जो एक टेंट का निर्माण किया गया ठीक हूबहू उसी तरह से यहाँ पे भी टेंट का निर्माण किया गया है, जो कहीं ना कहीं पांच सितारा होटल को तुलना में उसमें व्यवस्थाएं दी गई हैं। हम प्रयास करेंगे कुछ डेलीगेट से कि उनसे बात करें, उनसे जानें। सर, आप कहाँ से आए हैं?
सर मैं यहीं से लखनऊ से ही हूँ।
ए, सर, आपके अगर देखें तो तमाम ऐसे हॉल में अगर देखें तो तमाम सेशन चल रहे हैं और निवेशकों से बात कर रहे हैं तमाम जिम्मेदारान, क्या इस इसको लेकर आप क्या सोचते हैं?
सर ये एक बहुत ही बड़ा कदम है जो सरकार द्वारा लिया जा रहा है, चाहे वो आप केंद्रीय सरकार की बात करें या आप अगर यहाँ की स्टेट गवर्नमेंट की बात करें, तो ये बहुत अच्छा कदम लिया जा रहा है सरकार की तरफ से। हमारे जैसे जो नए युवा पीढ़ी के लोग जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या जो भी अपना अपना खुद का बिजनेस करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। एक कनेक्ट बनाने की अपॉर्चुनिटी अच्छी है, कुछ सीखने की अपॉर्चुनिटी है।
और इस चीज़ को प्रधानमंत्री जी जो नरेंद्र मोदी जी उसको बढ़ावा दे रहे हैं, योगी जी उसको बढ़ावा दे रहे हैं, इससे अच्छी बात हमारे देश के लिए कुछ नहीं हो सकती है। इससे पता चल रहा है कि हमारा देश सही में तरक्की कर रहा है।
आप युवा हैं और बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में तमाम युवाओं की आशा अपेक्षा है कि इस आयोजन से उन्हें रोजगार और स्वरोजगार के अवसर प्रदान हो, इस पे आपका क्या सोचना है?
देखिए, जैसे ही अगर मतलब इंडस्ट्रीज़ की बात करें या अगर आप बात करें किसी बिजनेस की, अगर वो ग्रो करेगा तो ऑटोमेटिकली ये बात सही है कि रोज़गार के अवसर भी पैदा होंगे और सब चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। और इस चीज़ को समझते हुए जो मैंने जैसे बोला कि चीफ मिनिस्टर योगी जी और या प्राइम मिनिस्टर मोदी जी, ये दोनों चीज़ें इस चीज़ को इंटरलिंक करने की कोशिश कर रहे हैं, जो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कदम है। सो।
जी, तो साफ तौर से हमारे साथ एक युवा थे जो यहाँ निवेशक के तौर पर सम्मिलित हुए। उनका कहना है कि कहीं ना कहीं देखें तो तमाम बदलाव ले आएगा ये आयोजन। हम कुछ और लोगों से बात करना चाहेंगे, उनसे भी जानेंगे कि आखिर इस आयोजन से उनका क्या कहना है, क्या अपेक्षा रखते हैं। और बात करें तो अभी अगर देखें तो यहाँ चारों हॉल में अलग अलग तय समय अनुसार अलग अलग सेशन चलेंगे। अगर बात की जाए तो कल समापन है जिसमें देश की महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शिरकत करेंगी। आपको बताएं कि कल अगर बात करें तो इस सेशन के अंदर में प्रधानमंत्री हर एक जगहों का, पूरे टेंट सिटी का जो टेंट पूरा ये लगाया गया है छह एकड़ के ज़मीन में, उसको अवलोकन किए गोल्फ कार के द्वारा। साथ ही उनका कहना था कि उत्तर प्रदेश के अंदर, उत्तर प्रदेश पर पूरे देश की निगाहें लगी हुई हैं कि कैसे हम जो उत्तर प्रदेश का मॉडल है, मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि आप तस्वीरें दिखाते रहें और जो तमाम व्यवस्थाएं की गई हैं उनको दिखाएं। तो प्रधानमंत्री का कहना था कि हम एक उत्तर प्रदेश के अंदर में, उत्तर प्रदेश में पूरे विश्व भर की निगाहें हैं, साथ ही साथ देश भर की निगाहें हैं। और आपको बताया कि इस कार्यक्रम को भव्य बनाने के लिए, साथ ही साथ इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए सरकार के मंत्री तमाम अथक प्रयास किए, जिसमें विदेशों में जाकर रोड शो किए और रोड शो के माध्यम से जो यूपी मॉडल है उसको प्रस्तुत किए। और उसका नतीजा है कि आयोजन के अंदर में इतने लगभग बीस देशों से डेलीगेट, साथ ही साथ दस हजार संख्या में यहाँ निवेशक निवेश की इच्छा लेकर आए हैं। ठीक सामने इंडस्ट्री पार्टनर के वो बना, टेंट बनाया गया है। उसके ठीक सामने अगर बात करें, उसके ठीक बगल में आप देख रहे होंगे कि तस्वीरों में कि पुलिस कंट्रोल रूम बनाया गया है, क्योंकि बात की जाए तो लगभग बीस हजार से अधिक लोग यहाँ मौजूद हैं। तो कोई ऐसी अगर बात करें तो अनैतिक चीज़ें ना हो जिसको ध्यान में रखा गया है। ठीक सामने आपको बताएं कि उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री स्वतंत्र देव सिंह हैं, हम उनसे बात करने का प्रयास करेंगे, उनसे जानेंगे कि इस कार्यक्रम को लेकर वो क्या सोचते हैं। और स्वतंत्र देव सिंह जी, इस कार्यक्रम को लेकर आप क्या कहेंगे? जी, तो साफ तौर से इनका अभी बात करने से ये कतरा रहे हैं। और बात करें तो इस इस कार्यक्रम के अंदर में तमाम उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री हैं जो निवेश जी
जी विवांशु, देखा जाए जिस तरीके से दूसरा दूसरा दिन है निवेशक का, क्या लगता है कितना भविष्य बदलेगा?
हाँ
बदलाव की बार बार बात की जा रही है।
जी, निश्चित तौर से इस कार्यक्रम के के बाद उत्तर प्रदेश के इकोनॉमी और साथ ही साथ रोजगार की अगर बात करें तो भारी बदलाव देखने को मिलेगा। अगर बात करें तो तमाम जो निवेशक आ रहे हैं वो उत्तर प्रदेश की संस्कार, संस्कृति और साथ ही साथ जो तहजीब के साथ यहाँ खिदमत की जा रही है आयोजकों आयोजकों के द्वारा, तो उन उससे कहीं ना कहीं वो आकर्षित होते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अगर बात की जाए जो अगर ये तीन दिन का आयोजन है, इससे तमाम जो अपेक्षाएं रखे हैं युवा, उस पर कहीं ना कहीं उनकी इस आयोजन से अपेक्षाओं में कहीं इजाफा देखने को मिल रहा है। अब देखने वाली बात ये होगी कि जब जहां कल रिलायंस समूह के अध्यक्ष मुकेश अंबानी की तरफ से कहा गया कि हम पूरे उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों को फाइव जी सेवा से जोड़ेंगे, जिससे कहीं ना कहीं जो इंटरनेट की क्रांति है उसमें इजाफा होगा और लाखों की तादाद में हम यहाँ नौकरियां देंगे। तो कहीं ना कहीं देखें तो इस कार्यक्रम से तमाम जो युवा हैं उनकी सबसे जारी ज़्यादा अपेक्षा है। वहीं अगर बात की जाए तो यूपी के बजट के पाँच गुना निवेशक का प्रस्ताव अब तक आ चुका है। आपको बताएं कि उत्तर प्रदेश का लगभग छह लाख करोड़ का बजट है और बात की जाए तो पहले दिन माना ये जा रहा है कि तैंतीस लाख करोड़ का एम ओ you sign किए जा चुके हैं। साथ ही आपको बताएं कि जो एम ओ यू के साइन होने के बाद तमाम प्रक्रिया होती है, जिसके बाद कहीं ना कहीं जो ये आयोजन है वो सफल हो पाएगा। वहीं अगर बात की जाए तो प्रदेश के बजट से ज़्यादा कहीं ना कहीं निवेशकों के द्वारा एम ओ you sign किया गया है। वहीं माना जा रहा है कि अगर जो M M O you sign किए गए हैं, इससे लगभग प्रदेश के अंदर में बानवे लाख रोजगार और सौ रोजगार के अवसर प्रदान होंगे। हम आपको आगे ले चलते हैं और दिखाते हैं कि यहाँ जो तमाम व्यवस्थाएं बनाई गई हैं उसके लिए वी वी I P route भी तय किए गए हैं। जो केंद्रीय मंत्री, कैबिनेट मंत्री, तमाम जो लोग आएंगे वो कहीं ना कहीं इस आयोजन में कोई हर जो वी वी I P होंगे उनके लिए अलग रोड, रोड तैयार किया गया है। ठीक सामने आपको वो रास्ता दिख रहा होगा जहां से वी वी I P entry है। साथ ही देश के प्रधानमंत्री भी कल इसी रास्ते से आयोजन स्थल पे पहुंचे थे। और अभी आपने देखा कि सिंचाई मंत्री स्वतंत्र देव सिंह भी ठीक सामने से गुजरे, वो भी इसी रूट से निकल रहे हैं। ये ठीक सामने पुलिस कंट्रोल रूम बनाया गया है, जहां बात करें तो लगभग हजारों की संख्या में बैठने की सेटिंग अरेंजमेंट किए गए हैं। जो रोस्टर ड्यूटी के तहत तमाम पुलिसकर्मियों की यहाँ जो ड्यूटी लगी है वो वहाँ यहाँ आकर रिफ्रेशमेंट ले रहे हैं। हमारे साथ है हमारे संवाददाता रितेश हैं, हम इनसे भी जानेंगे कि कल से ये भी लगातार लोगों के बीच जा रहे हैं, तमाम लोगों के आपने व्यू लिए कि इस आयोजन को लेकर क्या कहना है रितेश जी आयोजन के बारे में।
देखिए विवांशु, सबसे बड़ी बात तो यह है कि जिस तरीका का ये आयोजन हो रहा है, कहीं ना कहीं इस आयोजन से जो अभी नीचे के तबके के लोग छूट गए थे उनको जरूर कहीं ना कहीं अब व्यवस्थाएं मिलने वाली हैं, रोजगार मिलने वाला है। फिलहाल जिस तरीके का ये मेले का भव्य आयोजन आप देख रहे हैं, ये उत्तर प्रदेश में चौथी या पांचवी बार हो रहा है, लेकिन अब की बार जो हो रहा है वो काफ़ी अहम माना जा रहा है। अहम इसलिए माना जा रहा है कि सबसे बड़ी बात है कि जो निवेशक यहाँ पर मौजूद हैं, जो निवेशक आए हैं, वो कहीं ना कहीं पूरे देश से मिलाकर, देश और विदेश को मिला करके लगभग बीस देशों को और विदेशों को मिलाया जाए तो उससे भी ज़्यादा के इन्वेस्टर यहाँ पे आए हैं और लाखों करोड़ रुपए का इन्वेस्ट हो चुका है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इन्वेस्ट हो चुका है, जैसा कि अभी हम लोगों ने लगातार कवरेज भी किया और लोगों से जानकारी ली, तो अभी जो नीचे तबके के लोग हैं उनका साफ तौर पर यह कहना है कि जो गवर्नमेंट है वो तो बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रही है, बड़े लोगों के लिए कर रही है, जो तो उद्यमी है उनके लिए कर रही है, लेकिन जो छोटे तबके के लोग हैं, जो रोजगार नहीं मिल पा रहे जिनको, उनके लिए क्या किया जा रहा है। फिलहाल उस पर भी दिशा दी गई है। जो बात हुई उससे लगता है कि जरूर अब उत्तर प्रदेश में कहीं ना कहीं रोजगार मिलने के आसार बढ़ रहे हैं, जिस तरीके से समिट ये हो रही पूरी तैयारी।
रितेश जी, कहा जा रहा है कि जो उत्तर प्रदेश का चार हिस्सा है, यानी कि पश्चिमांचल, मध्यांचल, अवध क्षेत्र या पूर्वांचल, इन सभी क्षेत्रों के अंदर में एक समान विकास की रफ्तार होगी, रोजगार के सृजन करने के काम होंगे। इससे क्या कहते हैं कि उत्तर प्रदेश का ये चारों हिस्सा क्या सोच कर बैठा होगा, क्या अपेक्षाएं होंगी उनकी?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि उत्तर प्रदेश का नेतृत्व मुख्यमंत्री yogiadityanath कर रहे हैं, मुखिया वो हैं, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री योगी।
जी, तकनीकी खराबी के कारण विभांशु से हमारा संपर्क टूट गया है, दोबारा उनसे प्रयास करेंगे। वहीं पर यूपी global investor summit को लेकर ट्रैफिक में क्या कुछ बदलाव किया गया है, किस तरीके से रूट डाइवर्जन देखा गया है और कहीं ना कहीं इससे आम जनता को क्या कुछ परेशानियां हो रही है, इसको लेकर हम संवाददाता सागर के पास चलते हैं। सागर, देखा जाए तो रूट डाइवर्जन किया गया है, क्या कुछ ट्रैफिक आज रूट डाइवर्जन था पूरा?
देखिए, कुल मिला के आपको बता दूं कि investor summit चल रहा है और आज दूसरा दिन है और इस, इस investor summit के नाते जो उस एरिया के जो रूट डाइवर्जन है, इनसे वृंदावन इलाका हो गया और अमौसी एयरपोर्ट हो गया, वहां पर भारी वाहनों का प्रवेश पूरी तरह से वर्जित है। और क्योंकि आपको बता दूं कि जो बाहर से बाहर प्रदेश से जो वाहन आते हैं, ट्रक या फिर कोई भी भारी मालवाहक वाहन आते हैं, उनको जो है कल ही कल ही रोक दिया गया था। जो हाईवे की शुरुआत होती है वहां से ही रोक दिया गया था और उसके बावजूद बसों की एंट्री भी काफी बंद कर दी गई थी। और कुल मिला के देखा जाए तो केवल जो जो दो पहिया वाहन है और जो निजी वाहन है केवल उन्हीं की एंट्री दी गई थी। और फिलहाल आज देखा जाए तो लखनऊ में कुल मिलाकर ट्रैफिक सामान्य है और वृंदावन इलाके में ट्रैफिक में थोड़ी सी गड़बड़ी मानी जा रही क्योंकि तकरीबन सैकड़ों की तादाद में लोग वहाँ पहुंचे हैं, पार्किंग व्यवस्था भी अच्छी है। और इसी लिहाज से डी सी पी रईस अख्तर से भी हमने बात करी थी दो दिन पहले जब ये investor summit होने वाला था, तो उन्होंने पूरी तरह से बताया कि जो तमाम जो अन्य बगल के जिले हैं उनसे ट्रैफिक कर्मियां मंगाए कर्मियों को डिप्लॉय किया गया, लखनऊ में तैनाती की गई है। और आपको बता दूं कि हर ट्रैफिक सिग्नल पर पूरी तरह से ट्रैफिक पुलिस भी तैनात है। और कुल मिलाकर देखा जाए तो लखनऊ में ट्रैफिक सामान्य है। और इस वक्त मैं लखनऊ के सबसे जो बिजी चौराहा है दस नब्बे चौराहा पर हूँ और यहाँ का ट्रैफिक आप देख सकते हैं कि ट्रैफिक कुल मिलाकर सामान्य है। यहाँ पर कोई ऐसी कोई आ, कोई दुविधा नहीं है कि किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं है। फिलहाल यहाँ पर ट्रैफिक सामान्य चल रहा है। और देखा जाए तो investor summit जो है लखनऊ के इस छोर से किनारे है, क्योंकि ये लखनऊ का एक मध्य छोर है और मध्य इलाका पड़ता है। और जो investor summit है वो नया लखनऊ में पड़ता है, कुल मिला के वृंदावन इलाका है और पीजीआई थाना क्षेत्र का इलाका पड़ता है। तो यहाँ पर पूरी तरह से ट्रैफिक सामान्य है। जो रूट डाइवर्जन है वो प्रशासन ने अपने हिसाब से किया है, क्योंकि कुल मिला के जो ट्रैफिक की जो गतिविधि है लखनऊ में हमेशा से प्रॉब्लम करती है, क्योंकि इससे पहले भी जो तमाम सी एम योगी के कार्यक्रम हुए थे, चाहे जगह हिंदुस्तान में हो, और इससे पहले जो क्रिकेट मैच हुआ था इकाना स्टेडियम में, वहाँ पर ट्रैफिक पूरी तरह से ध्वस्त हो गया था। कहीं ना कहीं ट्रैफिक कर्मियों पर भी सवाल उठते थे और इसी इसी को लेकर जो
जी सागर सागर देखा जाए तो जिस तरीके से यातायात नियमों को लेकर, लेकिन ट्रैफिक में जो है आम जनता कहीं ना कहीं घंटों जाम लगा रहता है, कहीं ना कहीं आम जनता को बहुत ज्यादा परेशानी होती है, तो क्या लगता है कि इस बार प्रशासन सफल नजर आ रहा है?
अभी देखा देखिए आपको बता दूं कि जो इलाका है वो वृंदावन का इलाका पड़ता है, वहाँ पे ट्रैफिक पूर्ण रूप से सामान्य रहता है, क्योंकि बड़ा काफी बड़ा क्षेत्रफल इलाका है और वहाँ से केवल जो हाईवे निकलता है शहीद पथ, वो शहीद पथ शुरुआत होता है कमता चौराहे से, उसकी जो छोर है वो अमौसी एयरपोर्ट के पास है, वो शहर के एकदम किनारे से निकलता है, तो इसमें जाम की संभावना बहुत मुश्किल हो जाती है। लेकिन आपको बता दूं कि कल जाम की संभावना हुई थी गोसाईगंज क्षेत्र में और किसान गोल गोल के इलाके में जो शहीद पथ है वहां पर काफी घंटों तक जाम रहा, कई एम्बुलेंस भी फंसी रही, कई स्कूल के बच्चे भी फंसे रहे, जो निजी वाहन है वहां पर भी लोग फंसे रहे। तो कुल मिला के वहां पर कुछ ट्रैफिक कर्मी वहां पर पहुंचते हैं और ट्रैफिक को सामान्य करने में उन्हें कई घंटों लग जाते हैं। और दूसरी बात है कि investor summit भी उसी के बगल में था सेक्टर अठारह में, और जो पुल है जो शहीद पथ है वो सेक्टर आठ से होकर जाता है। कुल मिला के ज्यादा दूरी नहीं है, मुश्किल से पाँच सौ मीटर के अंदर के दायरे में ये सब दोनों आते हैं। तो रूट डाइवर्जन तो किया प्रशासन ने, लेकिन कुल मिलाकर अगर मैं कहूँगा यहाँ पर अपने बिहार से तो प्रशासन जो हमेशा से जो ट्रैफिक में फेल होता है वो अभी फिलहाल ट्रैफिक में मान के चले पास माना जाएगा, क्योंकि ट्रैफिक इससे पहले भी कई बार ध्वस्त हुआ है, चाहे वो कोई भी कार्यक्रम हो, कोई भी बड़ा कार्यक्रम हो, बड़े इवेंट्स हो, वहाँ पर ट्रैफिक हमेशा से ध्वस्त रहा है, घंटों जाम लग जाते हैं, एम्बुलेंस को फंसना पड़ता है, स्कूली बच्चे फंस जाते हैं, जो निजी वाहन है वो फंस जाते हैं, और जिन्हें जरूरत के काम से अपने कार्यालय जाना होता है वो भी फंस जाते हैं। तो इसका खामियाजा आम आदमी को हमेशा से भुगतना पड़ा है। लेकिन इस बार दिखा ये गया है कि जो ट्रैफिक है वो उसको एकदम किनारे कर दिया, शहर के किनारे से कर दिया है। और यहाँ पर जो हाईवे है, शहीद पथ है, वो काफी लंबा हाईवे माना जाता है, तकरीबन अट्ठाईस किलोमीटर का हाईवे है और शहर के एक, एक छोर से लेकर दूसरे छोर तक जाता है और आम आदमी इसमें कल फंसा है। लेकिन आज की बात बता दूं, आज कुल मिला के वहां पर हम पहुंचे तो, तो देखा हमने ट्रैफिक पूरी तरह से सामान्य है। और जिस तरह से लखनऊ के अन्य इलाकों में ट्रैफिक सामान्य बताया जा रहा है, वहां पर भी सामान्य बताने की पूरी पुष्टि हुई है। जी
जी सागर, देखा जाए तो अभी केंद्रीय मंत्रियों का आवागमन जारी रहेगा, खास investor summit को लेकर कितना कंट्रोल? सागर, देखा जाए तो जिस तरीके से अभी तो थोड़ी देर में केंद्रीय केंद्रीय मंत्रियों का आवागमन जारी रहेगा, खास कार्यक्रम investor summit को लेकर किस तरीके से प्रशासन कंट्रोल करते नजर आ रहा है?
हाँ जी, देखिए देखिए आपको बता दूं कि केंद्र मंत्री नितिन गडकरी भी यहाँ पर पहुंचेंगे आज और स्मृति ईरानी भी पहुंच चुकी हैं। काफी दिग्गज बड़े नेता यहाँ पे पहुंचे हैं और ये देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा है। ये एक बहुत बड़ा चौराहा माना जाता है। यहाँ पर तमाम वी वी I Ps यहाँ से गुजरते हैं, चाहे वो महामहिम राज्यपाल हो, महामहिम राष्ट्रपति हो। पी एम मोदी भी कई बार यहाँ से गुजर चुके हैं। सी एम योगी का भी कार्यक्रम इसके आगे इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान है, वहाँ पर लगता है। तो कुल मिला के जो डेलीगेशन जो आ रहा है, अभी आ चुका है, उसको लेकर प्रशासन पूरी तरह से एकदम कुल मिला के पूरी तैयारी कर चुका है। और आज जो जो बड़े नेता आ रहे, बड़े केंद्रीय मंत्री आ रहे हैं, उनके स्वागत के लिए भी लखनऊ हमेशा तैयार है। लखनऊ पुलिस पूरी तरह से सजग है। ट्रैफिक को बहुत ही बेहतर तरीके से बनाने के लिए हर पुल के सत्ताईस किलोमीटर लंबा पुल है, तो वहां पर जो है कुल मिला के हर दस मीटर पर आपको ट्रैफिक कर्मी मिल जाएगा उस पर तैनात होते हैं, ताकि किसी भी तरह की अनहोनी ना हो। जो बड़े वाहन है उन्हें रोक दिया गया है, बड़े वाहनों की एंट्री पूरी तरह से बंद कर दी, क्योंकि मामला आपको बता दूं कि वी वी I Ps का है और यहाँ पे वी वी I Ps की लगातार एंट्री हो रही है। सी एम योगी से लेकर पी एम मोदी भी कल आए थे और यहाँ पर तमाम जो बिजनेस है वो भी यहाँ पहुंचे थे, तमाम जो बड़े बिजनेसमैन हैं वो भी यहाँ पहुंचे थे। और अभी भी फिलहाल कुछ बिजनेसमैन और भी आ रहे हैं लखनऊ में investor summit को देखने, इन्वेस्ट करने। तो फिलहाल लखनऊ पुलिस की जो ट्रैफिक व्यवस्था है वो पूरी तरह से ध्वस्त तो मैं कह सकता हूँ, लेकिन कुल मिला के देखा जाए तो अगर इसको माना जाए तो सामान्य है कुल मिला के। जी
जी सागर, देखा जाए कल investor summit का आखिरी दिन होगा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कल प्रस्थान करेंगे लखनऊ में, क्या कुछ रूट डाइवर्जन इसको लेकर किया गया है?
देखिए, आपको बता दूं कि कल जो investor summit का आखिरी दिन है और महामहिम राष्ट्रपति यहाँ पर पहुंचेंगे, तमाम जो बड़े दिग्गज नेता वो यहाँ पहुंचेंगे और राष्ट्रपति को आपको पता है कि प्रोटोकॉल किया, किया जाता है। प्रोटोकॉल के तहत राष्ट्रपति यहाँ पर अपने निजी अपने सरकारी वाहन से जो सरकारी हवाई जहाज यहाँ पर पहुंचेंगी, उसके बाद उन्हें डायरेक्टली वहाँ से पिकअप करके हेलीकॉप्टर के थ्रू वहाँ पर जो पुलिस लाइन है कल पश्चिम पहुंचाया जाएगा। उसके बाद से वो वहाँ पर बाई रोड वहाँ पर जाएंगे, क्योंकि जो investor summit का जो स्थान है वो पुलिस लाइन से मात्र अगर बात करूँ तो तीन सौ या पाँच सौ मीटर के दायरे में है। तो फिलहाल पूरी प्रोटोकॉल की तैयारियां प्रशासन कर चुका है, क्योंकि बहुत बड़े दिग्गज नेता हैं और बहुत बहुत बड़े दिग्गज नेता की आने की संभावना भी है और इससे पहले भी कई दिग्गज नेता आ चुके हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि राष्ट्रपति महामहिम यहाँ पहुंचेंगी कार्यक्रम के समापन को लेकर, तो उनके प्रोटोकॉल के तहत पूरी तरह से व्यवस्था चुस्त दुरुस्त रखी गई है और जो फ्लाईओवर है शहीद पथ का उसको पूरी तरह से बैन कर दिया जाएगा कल और पूरी तरह से रोक दिया जाएगा। उसमें ना ही निजी वाहन चल सकते हैं, ना ही दो पहिया वाहन। एक समय सीमा के तहत चलने की दी जाएगी। उसके बाद जब आगमन की शुरुआत होगी तो उससे पहले कई घंटे पहले ट्रैफिक रोक दिया जाएगा। जी।
धन्यवाद आपका सागर। में आज ग्लोबल investor summit का दूसरा दिन है। तमाम केंद्रीय मंत्रियों का आगमन अभी शिरकत करेंगे आज थोड़ी ही देर में। आज देखा जाए तो डिफेंस एक्सपो ग्राउंड में global investor summit का आज दूसरा दिन है और देखा जाए तो जिस तरीके से global investor summit में इतिहास की बात की गई थी, भारत की संस्कृति दिखाने की बात की गई थी, इन्वेस्टर्स को लुभाने के लिए, तो हमारे संवाददाता विवेक शाहिल रूमी गेट से हमारे साथ जुड़ेंगे। विवेक, देखा जाए ग्लोबल इन्वेस्टर investor summit को लेकर क्या कुछ तैयारियां देखने को मिल रही है?
ग्लोबल investor summit की तो कल से जो है global investor summit का आयोजन हो गया था। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया था और आज इस जी I S का दूसरा दिन है। कल तीसरा दिन होगा, समापन का दिन होगा और राष्ट्रपति जो है द्रौपदी मुर्मू वो इस कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। उसके बाद जी ट्वेंटी का भी आयोजन यहाँ होना है। उसको देखते हुए तमाम प्रकार की तैयारियां काफी दिनों से की जा रही थी, चाहे वो लखनऊ को सजाने की बात हो, लखनऊ को संवारने की बात हो, या जो प्राचीन धरोहर है लखनऊ की, जो लखनऊ की विरासत है, जिनके जिनकी वजह से लखनऊ का एक खास नाम है, उनको सजाने की जो बात है वो काफी दिनों से चल रही थी। इस समय हम रूमी दरवाजे के पास खड़े हुए हैं। यहाँ पे तमाम तरह की जो पुरानी लखनऊ की अगर बात की जाए तो जो धरोहर है, जो विरासत है, उनको सजाया संवारा जा रहा है ताकि जो विदेशी मेहमान है, जो इन्वेस्टर्स है, चाहे वो देश के हो चाहे विदेश के हो, वो यहाँ पे आएंगे, इन धरोहरों को देखेंगे, लखनऊ की विरासत से रूबरू होंगे और जो सभ्यता और संस्कृति लखनऊ की है उसको वो नजदीक से देख पाएंगे, उसको फील कर पाएंगे। जिस प्रकार से ये अवध अवध क्षेत्र के जो नवाब थे उनके समय में ये रूमी दरवाजा बनाया गया था। उस समय बताया गया था कि उन्नीस सौ तिरासी के तिरासी से छियासी के बीच जो है रूमी दरवाजे का निर्माण हुआ था और उस समय अवध में काफी अकाल पड़ा हुआ था, जिसकी जिसकी वजह से रूमी दरवाजे का निर्माण किया गया ताकि जो अकाल पीड़ित बेरोजगार है, गरीब है, उनको दो जून की रोटी मिल सके। इस प्रकार की तमाम जो बातें हैं उनसे वो रूबरू होंगे। जो प्राचीन धरोहर है लखनऊ के या फिर बड़े बड़े जो पार्क हैं जो सजाए गए हैं, चाहे वो लोहिया पार्क हो, चाहे अम्बेडकर पार्क हो, चाहे जनरेशन मिश्र पार्क हो। इसके अलावा जो धरोहर है लखनऊ की पुरानी विरासत है, जिनके नाते जो है लखनऊ को एक खास पहचान मिलती है, चाहे वो बड़ा इमामबाड़ा हो, रेसिडेंसी हो, पुराना लखनऊ हो, चौक हो, रूमी दरवाजा हो, इन सब पे वो जो मेहमान है जो देश विदेश से आए हुए हैं, अलग राज्यों से या फिर अलग अलग देशों से आए हुए, वो यहाँ पे आएंगे, घूमेंगे और प्राचीन जो विरासत है उससे रूबरू होंगे और उसके उससे रूबरू होंगे और यहाँ के इतिहास को जानने समझने की कोशिश करेंगे। नंदिनी
जी, देखा जाए तो आपने बताया कि जिस तरीके से इन्वेस्टर्स को लुभाने के लिए रूमी दरवाजे तैयारियां चली, तो क्या कुछ खास तैयारियां देखने को मिल रही वहां पर? विवेक, देखा जाए तो जिस तरीके से आपने बताया कि ग्लो, ग्लोबल investor summit में इन्वेस्टर्स को लुभाने के लिए ऐतिहासिक धरोहरें दिखाई जाएंगी, तो क्या कुछ वहां पर रूमी गेट में क्या कुछ तैयारियां देखने को मिल रही है?
देखिए नंदिनी, मैं आपको बता दूं, ये रूमी गेट है, ये दरवाजा है, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। काफी दिनों से कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो चल रहा था और जिस प्रकार से तैयारियां अभी देख रही है वो लिहाज पूरी होती भी नजर आ रही है। तमाम प्रकार की चीजें मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पे पूरी तैयारियां की गई है। जो विदेशी मेहमान है, जो इन्वेस्टर्स है, उनको उनको जो है लगातार वो आए और इन जगहों को, विरासत को देखे और इसका जो है लुत्फ उठाए। लगातार कई चीजें हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। इसके बाद ये इमामबाड़ा है, तमाम तरह की चीजें देख रहे हैं और भीड़ यहाँ पे कितनी देख सकते हैं आप, लगातार जो है भीड़ देख सकते हैं, लोगों का आना जाना हो वो जारी है, चाहे वो लखनऊ के वासी हो, यहाँ पे दूसरे जगहों के लोग भी आए हैं, दूसरे राज्यों के लोग भी आए हैं, तमाम प्रकार के प्रकार के लोग जो है इमामबाड़े को देखने के लिए, रूमी दरवाजे को देखने के लिए आ रहे हैं। और उस सबसे जब हमने बातचीत करी थी तो लखनऊ का एक अलग ही माहौल उन्होंने बताया था। जो दूर दराज इलाकों से लखनऊ आए हैं, कभी कभार जो लखनऊ आते रहते हैं, उनसे जब हमने बातचीत की कि लखनऊ पहले से और अब में कितना बदल गया है, तो उन्होंने साफ बताया कि साफ सफाई बहुत ज्यादा हो गई है, लखनऊ पहले से चमक रहा है और मुस्कुराइए हो आप लखनऊ में, ये चीजें अब जाके लागू हो पा रही है, लोगों को अच्छा लग रहा है, लखनऊ लोगों को लुभा रहा है, काफी आकर्षित कर रहा है। अगर प्राचीन धरोहर विरासतों की बात की जाए तो लगातार जो है यहाँ पे काम चल रहा है। मैं आपको दिखा दूं जिस प्रकार से ये रूमी दरवाजा है, ये पीछे पीछे का हिस्सा यहाँ पे काम चल रहा है। इसके बाद जो है जी ट्वेंटी को लेकर जो आयोजन आयोजन किया गया है, लगातार मैं उनको उन, उनको दिखाने की कोशिश करूंगा इस प्रकार से। और उसके बाद हम बता सकते हैं कि जो मेहमान आएंगे, जो विदेशी इन्वेस्टर्स आएंगे, जो देश विदेश से जो बड़े बड़े उद्योगपति आए हुए हैं, वो इन विरासत धरोहरों का लुत्फ उठाएंगे और यहाँ की जो सभ्यता है, जो पुरानी विरासत है, जो प्राचीन इतिहास है उसको जानने समझने की कोशिश करेंगे। नंदिनी,
जी, देखा जाए तो जिस तरीके से आपने बताया कि वहां पर तैयारियां की गई हैं, खास मेहमानों को देखा जाए तो लखनऊ की धरोहर ये जो उसकी पहचान है, विरासत ही है, तो खास मेहमानों को घुमाने के लिए या लखनऊ का वहां पर जो चीजें दिखाने के लिए किस तरीके से व्यवस्था की गई है?
देखिए, जो ये निवेशक हैं, जो मेहमान हैं, जो देश विदेश से आए हुए हैं, वो अपने एक स्क्वाड के साथ आएंगे, बाकायदा उनके साथ स्क्वाड होंगे और सुरक्षा व्यवस्था भी उनके साथ की जाएगी। मैं आपको बता दूं कि कुल लखनऊ के कुल पांच जोन से सौ सौ पुलिसकर्मियों को, स्मार्ट पुलिसकर्मियों को उनके साथ तैनात किया गया है और ऐसे पुलिसकर्मी हैं जिनके ग्रेड काफी अच्छे हैं और और जिनको अंग्रेजी भाषा की बहुत अच्छी पकड़ है, बहुत अच्छी समझ है। तो विदेशी जो निवेशक है, जो मेहमान है, उनके साथ वो आएंगे और बाकायदा उनके लिए प्रशासन ने गाड़ी बुक की, की है। चंडीगढ़ पंजाब से गाड़ियां मंगवाई गई है और वो गाड़ियां जो है उनको लेके तमाम जो जगह है, रेसिडेंसी कह लीजिए, बड़ा इमामबाड़ा कह लीजिए, या फिर जितने भी प्राचीन धरोहर हैं, जितने बड़े पार्क हैं, वहां पे वो उनको घुमाएंगे और लखनऊ के कोने कोने से उनका परिचय कराएंगे। चाहे वो शहर की बात हो, चाहे वो पुराने लखनऊ की बात हो, लखनऊ के कोने कोने से उनका परिचय कराएंगे। नंदिनी,
जिस तरीके से लखनऊ की विरासत दिखाने के लिए आ, कहा जा रहा है, तो क्या कुछ वहां पर इक्का गाड़ियां या ऊंट वगैरह जिस तरीके से वहां पर विरासत में प्राचीन धरोहर की तरह क्या कुछ वहां देखने को मिल रहा है?
जी बिल्कुल, यहाँ पे टांग, तांगे वाले यहाँ पे शुरू से शुरू से यहाँ पे रहते हैं, जो लो, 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 लोगों को यहाँ पे तांगे के बैठाते घुमाते भी रहते हैं। हमारी जब उनसे भी बात बात हुई तो उन्होंने भी बहुत आ, सीधे शब्द में बताया कि उनको जो लखनऊ का ये बदलाव हुआ है, जो चेंजेस हुए हैं, उन्हें काफी पसंद आ रहा है। यहाँ पे अगर इक्के वालों की बात की जाए, तांगे वालों की बात की जाए, या फिर जो ऊँट लेके चलते हैं उनकी बात की जाए, यहाँ पे आ, ये पूरे कैंपस में आपको ये लोग मिलेंगे और जब विदेशी निवेशक आएंगे तो इसका भी वो लुत्फ तो बड़े आराम से उठा सकते हैं। नंदिनी।
जी विवेक, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।